हेलो गाइस, यहाँ पर मैं आपको जो आज के इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ वह है विलेय पदार्थ और अविलेय पदार्थ, और साथ ही समझेंगे संतृप्त विलयन और असंतृप्त विलयन। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार है, आप वीडियो के एंड तक देखिए। तो गाइस स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल sciencemahal पर। तो आइए दोस्तों, आपके सामने दिख क्या रहा है आप यहाँ पर देखकर बताइए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से लिखा हुआ है कि जो घुल जाता हो गाइस वो आपको क्या कहलाता है, विलेय पदार्थ। जी हाँ साथी, जो घुल जाता हो ना वो आपको क्या कहलाता है, विलेय पदार्थ कहलाता है। और साथ ही यहाँ पर लिखा हुआ है अविलेय पदार्थ, यानी कह सकते हैं जो घुलता नहीं होना तो वो आपको क्या कहलाता है, अविलेय पदार्थ यहाँ पर कहलाता है। क्या यह बात आपको समझ आई? अब समझते हैं आगे की बातें और बहुत ही आसानी से। तो ध्यान दीजिए दोस्त, यहाँ पर लिखा क्या हुआ है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है संतृप्त विलयन। जी हाँ, अब आखिर समझना यह है कि संतृप्त विलयन हम किसे कहते हैं, संतृप्त विलयन किसे कहते हैं। तो यहाँ पर आप समझिए, यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि किसी विलयन में, किसी विलयन में जब कोई पदार्थ, जी हाँ गाइस, किसी भी चीज़ का आपको विलयन है, ठीक है, और उसमें जब कोई पदार्थ, पदार्थ तो आपको पता है ना, तो कोई पदार्थ और अधिक ना घुल सकता है तो वह उस पदार्थ का संतृप्त विलयन कहलाता है। आप ऐसे समझिए, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, मैं जो आपको बता रहा हूँ बहुत ही आसान है। जैसे आप ऐसे समझिए, जरा से इसको साइज हम बड़ा करते हैं। आप ऐसे समझिए, एक डग में यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक डग में आपको पानी है, क्या है, यहाँ पर आपको एक डग में पानी है, और पानी में हम जैसे यहाँ पर मिला दें चीनी, जे गाय जैसे ही हम यहाँ पर चीनी मिला देंगे तो आप यहाँ पर ऐसे समझिएगा कि पानी और चीनी जैसे ही मिलाएंगे तो ये आपस में क्या हो जाएगा, मिल जाएगा, आसानी से ही मिल जाएगा। लेकिन अगर ये मिलने के बाद अगर हम दोबारा से अगर हम चीनी डालें या नमक डालें तो वो आपको आसानी से नहीं घुलेगा, यानी और हम नहीं घुला सकते हैं। तो गाइस वही विलयन आपको क्या कहलाता है, संतृप्त विलयन। क्या यह बात आपको समझ आई कि नहीं आई? वीडियो के नीचे ज़रूर लिखेगा। संतृप्त विलयन आ गया हो तो अब असंतृप्त विलयन भी बहुत ही आसान है। देखिए आखिर कैसे आसान है। तो यहाँ पर डिफिनेशन यानी आपको परिभाषा लिखा क्या हुआ है, आप आसानी से यहाँ पर देखिए, आपके सामने इसका आंसर आसानी से मिल जाएगा, जो कि क्या है, आसान है। लिखा हुआ है कि किसी विलयन, यहाँ पर विलयन गलती लिखा चुका है तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। तो किसी विलयन में जब कोई पदार्थ, जी गाइस किसी भी चीज़ का विलयन होगा, यहाँ पर आपको घबरानी नहीं है, जब कोई पदार्थ घुल सकते हैं तो वह उस पदार्थ का असंतृप्त विलयन कहलाता है। कहने का मतलब यह है, आप आसानी से समझिए, यहाँ पर यह बता क्या रहा है कि किसी भी चीज़ का विलयन है, मानते हैं यहाँ पर विलयन जैसे किसी क्या क्या के ले लें, जैसे हम मान लेते हैं पानी और यहाँ पर नमक का विलयन ले लेते हैं, ठीक है, पानी और नमक का हम विलयन ले लेते हैं। जैसे यहाँ पर आप यहाँ पर लिख दे रहे हैं ना पानी, और यहाँ पर लिख देते हैं नमक।
और पानी और नमक का यह क्या है, एक विलयन है। और इस विलयन में मान लीजिए यहाँ पर यह क्या है, एक विलयन है, तो पानी और नमक के विलयन में जैसी और भी कोई पदार्थ, जी हाँ कोई पदार्थ, अब जरूरी नहीं कि जो है वही, इसके जगह पर अगर हम चीनी भी मिलाएं, अगर यह आसानी से घुल जाता है तो ऐसे विलयन को हम क्या कहेंगे, असंतृप्त विलयन, यानी और यह घुला सकता है। तो यहाँ पर आप परिभाषा में देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है कि किसी विलयन में जब कोई पदार्थ, जी हाँ गाइज, किसी विलयन में जब कोई पदार्थ यहाँ पर और घुल सकते हैं तो वह पदार्थ आपको क्या कहलाता है, असंतृप्त विलयन कहलाता है। क्या यह बात आपको बहुत ही आसानी से समझ आई? चलिए अब समझते हैं आगे की बातें की और आगे बातें अब समझने क्या वाले हैं। तो यहाँ पर अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से आप लिखिए। तो गाइस अगला जो हमारा बात आता है वह कि विलायक एवं विलेय आखिर यह होता क्या है। तो आप इजीली यहाँ पर समझिएगा, मैंने लिख, मैं यहाँ पर लिख क्या रखा हूँ आप यहाँ पर समझिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि किसी समांगी विलयन, अब बात तो ये आती है कि यार यह समांगी विलयन आखिर होता क्या है। समांगी विलयन आप ऐसे समझिए जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ पूरा पूरा आसानी से मिल जाए। जी हाँ गाइस, समांगी विलयन हम किसको कहेंगे कि जब कोई पदार्थ दो या दो से अधिक भी पूरा पूरा मिल जाएंगे तो ऐसे विलयन को हम क्या कहेंगे, समांगी विलयन कहेंगे। तो यहाँ पर परिभाषा में लिखा हुआ है कि किसी समांगी विलयन में जो पदार्थ अधिक मात्रा में होता है तो वह क्या कहलाता है, विलायक कहलाता है। आप अगर ऐसे समझेंगे तो पानी और नमक जैसे ही हम घोलते हैं तो पानी हमारा क्या होता है, अधिक होता है। तो पानी हमारा क्या है, तो पानी हमारा एक विलायक है। जी गाइस, हमारा जो पानी क्या है, एक विलायक है और साथ ही इसमें नमक क्या है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विलेय है। जी हाँ गाइस, यहाँ पर परिभाषा में लिखा क्या हुआ है कि और जो पदार्थ कम मात्रा में होता है वह क्या कहलाता है, वह आपको विलेय कहलाता है। तो आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे कि विलेय हम कहते हैं। तो आपको यह समझ आया कि नहीं आया, आपको समझ आया कि नहीं आया, आप वीडियो के नीचे जरूर लिखिएगा। ओके, और अगला बात हमारा आ जाता है और अंतिम में ये क्या है, बिलियन। तो अब हम समझते हैं कि आखिर यह बिलियन है क्या, मैंने आपको बता भी रखा है। तो आप बिलियन का परिभाषा बहुत ही आसानी से यहाँ पर समझ पाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से लिखा हुआ है कि दो या दो से अधिक, दो भी पदार्थ होंगे और दो से ज़्यादा भी होंगे, दो चार पाँच छः कुछ भी कर सकते हैं। तो दो से अधिक भी पदार्थ के समांगी मिश्रण, समांगी मिश्रण कहने का मतलब पूरा पूरा मिल जाने वाला, ठीक है। तो जैसे आप समझिए यहाँ पर चीनी और पानी को मिलाएंगे तो पूरा पूरा मिल जाता है, तो ये आपको क्या है, समांगी मिश्रण है। तो यही आपको क्या कहलाता है, विलयन आपको यहाँ पर कहलाएगा। तो दो या दो से अधिक पदार्थ के समांगी मिश्रण यानी पूरा पूरा मिल जाने वाले मिश्रण को हम क्या कहेंगे, आपको बिलियन कहेंगे। तो क्या आपको यह बात समझ आई? समझ आ गई हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, और मिलता है आपका भाई एक और नए वीडियो के साथ और नए दिन। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। तो मिलता है आपका भाई किसी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहें, जुड़े रहें। Bye bye, take care, best of luck.